मेरा चनल पर सभी का वैलकम, आज हम आपको पप वाली बाजो बताएंगे, कैसे बनती है, यह बाजो आप सूट पर बना सकते हैं, बलाओद पर बना सकते हैं, जैसे आपकी इच्छा है वैसी चीत बना सकते हैं, फिरोग पर भी बनती है यह, तो हम इसको कपड़ा को ऐसे तो यह वाजू की कटाई कैसे कटिंग होगी यह मैं आपको बता रही हूं यह तिकुना वे जो हम तिकुना कपड़ा से बनाते हैं तो यह बहुत सुंदर वाजू बनती है और अच्छी लगती है कि धाय यह सबसे पहले हम कह लेंगे जो नीचा की तरफ से हमारा भाग होते हैं उस नीचा की तरफ से रहसे हाज दा आऀ लगाएंगे और हमगाज की लंबाई लेंगे 5 इंच तो यह हमारी की लंबाई होगे 5ांच अर मैं एक्स्ट्र कपड़ा लगाँ इसमें 6 इंच के यहmos तीन पर निसान लगाए । बेच तो यह यहां इदेवक? एक्स्ट्रा डालने के लिए हम एक्स्ट्रा लेंगे हम इसकी गोलाई देगे बाजो की कटिंग की आया जोग छह इंच हमें जो कपडा रखे यह हमारा यह अमारा दोनु तरफ से बाजो की कटिंग हो जाएगी अर यह कपड़ अमारा गोलाई से ऐसे रहेगा छेंच पिर हम बाजो के लंबाई जैसे दोनों तरफ से हम ने इसकी 6 इंच यहां से भी 6 छे लेंगे लेकर पहले नीचाइक तरफ से जो बाजो बनती है और 7-7 इंच दोनों तरफ से हम 7 इंच यहां से भी 7 इंच हम इसको यहां से ऐसे चुन्न डालेंगे और इसकी हम कटिंग करेंगे तो जो बाजो की 5 इंच लंबा यह तो डाई डाई इंच की यह हमने यहां से छोड़ दिया और यह कटिंग कर दिया यह हम आवे ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे इसको तो यह हमारी दो बाजू बन गी दबल है न तो हमारी दो बाजू बन गी जो यह हमने निशान लगाया है यह बीच का 6 इंच का तो पहले सबसे पहले बीच सेंटर वाला इधर से भी इच सेंटर का और फिर जो यह साइड में अमने निशान लगाए उस पर हम कट करेंगे इसको अलग करके बाजू को यहां से अ इस जो दो दो निशान हमने 6 इंच से लगाए था इनको इसमें जो चुन्नेट आए हमारी इसको बीच से कट कर देंगे दोनु तरफ से ऐसे फोल्ड किया चारू बाजू ले और इसको दोनु बाजू चारू को कट कर दिया यहां से और इसको भी दोनों को निशान लगा दे अब यहां में इसको चुन्नेट डालने में असानी होंगी यहां तक चुन्नेट पड़ेंगे हमारी यह उपर की तरफ किये और यह अमारा नीचा का भाग है यहां से अभी शिलाई करते हैं करेंगी यह अमारी पट्टी है यह मैंने दो इंच की लई है जो सलवार के मेचिंग का कपड़ा है इसकी में पट्टी डालोंगे बाजो की यह मैंने अपना हाथ का हिसाब से लई है तो यह हमारी पंद्रा इंच है इसको में जैसे आथ की बाजो मोटी हो तो 16 तरह जोब है लेकिन मैंने पंद्रा इंच लिया आए इसको इसको बीच मुक काट दे देंगे जो चुन्नट है इसी हिसाव से हमारी डाली यह हमारी दो नूत्रस है यहां तक चुन्नट आनी ची है यहां तक चुन्नट आनी ची है अब यह मैं आपको शीलना बताते हैं कैसे शीलाई हो गीश की देख यह अमर कपड़ा है जा मैंने निशान लगाया है उसी हिसाव से मैं इसमें चुन्नट डालूंगे जहां यहां कट है यहां से सरू करूंगे और ऐसी बारी बारी चुन्नट डालूंगे दो नूबाजोंगे चे क्वाइब एक में चुन्द ड़ल गी अभी इस तरह हैं अभी मैं पिछा की भी पिछा की भी यहां जैसे निशान है उसी हिसाब से इसकी चुन्द ड़ल ऐसे दबा दबा के है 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 हुआ है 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 चुन्द तेयार होगी अभी है हम यह पट्टी को नीचे रखेंगे शीद्य दित्रफ से और इसको शिलाई लगाएं है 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 निचे प्तुन तोमरी संदर से पढ़गी इस पस्ती कम ऐसे फोल करेंगे और यह सिलाई लगाँ देगे था है यहां से यहां तो यह से लेड़े लेड़े यह हमारी वाजो तैयार होगी तक होगी देखो कितने संदर चुन्ने टाई है और कितने अच्छी लग रहे हैं यह देखो कितने अच्छी बनी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आप तो आप जरूर शेयर करना लाइक करना सब्सक्राइब करना धन्यवाद आपका आप जरू बनान